सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। होप करता हूँ आप लोग सारे अच्छे होंगे। तो भाई आज हम बात करने वाले हैं Tata Harrier Facelift 2023 के बारे में। तो भाई जहाँ पे टाटा का नाम आता है वहाँ पे आप लोगों को बिल्ड क्वालिटी और फीचर्स की याद आ जाती है। तो भाई टाटा बहुत बढ़िया अपनी बिल्ड क्वालिटी देता है। अभी तक टाटा की एक ऐसी गाड़ी है जिसमें 5 स्टार रेटिंग आई है, टाटा नेक्सन। और Tata Harrier जो है वो भी बहुत अच्छी गाड़ी है, उसकी भी आप लोगों की रेटिंग जो है काफ़ी अच्छी है। तो भाई टाटा ने काफ़ी टाइम से अपनी Tata Harrier का Facelift लॉन्च नहीं किया था। तो भाई ऑटो एक्सपो 2023 में आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि Tata Harrier अपना Facelift लॉन्च करने वाली है कुछ ही टाइम में। और उसके साथ साथ आप लोगों को टाटा नेक्सन का भी Facelift मिलने वाला है 2023 में। तो भाई अब बात करते हैं Tata Harrier के फीचर्स के बारे में। तो भाई आप लोगों को इसके अंदर पैनारोमिक सनरूफ पहले से ही मिलती है। अब बात करते हैं सबसे बढ़िया फीचर जो कि अब आने वाली फ्यूचर में सब गाड़ियों में मिलने वाला है, अडास फीचर्स के बारे में। तो भाई अडास फीचर्स एक ऐसा फीचर है जो अब हर धीरे धीरे हर गाड़ियों में आने वाला है। जी हाँ गाइस, अभी तक टाटा के किसी भी गाड़ी में अडास फीचर्स नहीं आया है। Tata Harrier एक पहली गाड़ी ऐसी होगी टाटा की जिसके अंदर अडास फीचर्स आने वाला है। जी हाँ गाइस, बात करते हैं इसके फ्रंट की लुक की। तो आप लोगों को Tata Harrier का Facelift इस बार बहुत अच्छा आने वाला है लुक्स के अकॉर्डिंग। तो भाई आप लोगों को फ्रंट में एक बहुत बड़ी डीआरएल मिलने वाली है। बात करें डीआरएल की तो आप लोगों को जैसे हुंडई वरना में मिलने वाली है ना, इस बार जो न्यू वरना आई है उसी टाइप की आप लोगों को इसके अंदर भी डीआरएल्स मिलने वाली है। हेडलाइट की बात करें तो काफ़ी अच्छी जगह इसकी जगह दी गई है हेडलाइट की। हेडलाइट जो है वो भी आप लोगों को एलईडी में मिलने वाली है। बात करें Tata Harrier के इंजन की तो अभी तक आप लोगों को Tata Harrier सिर्फ डीजल इंजन में ही मिला करती थी, पेट्रोल में नहीं मिला करती थी। तो अब सुनने में आ रहा है कि Facelift जो वर्जन आ रहा है उसके अंदर आप लोगों को इंजन जो है वो पेट्रोल भी मिलने वाला है, प्लस आप लोगों को स्मार्ट हाइब्रिड के साथ आप लोगों को मिलने वाला है इंजन। तो भाई ये भी सुनने में आ रहा है कि ईवी के साथ भी आप लोगों को ये Facelift मिलने वाला है। तो भाई अभी तक तो कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है। बाकी ये है कि इसका Facelift आना है तो आना है, 2023 के अंदर अंदर आप लोगों को इसका Facelift मिल जाएगा। बाकी उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Anil Singh को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।